Myself Naresh Agrawal, Assistant Professor in St. Wilfred PG College, welcome you all in St. Wilfred online classes. Today's my topic is rectification of error. पहले वाली क्लास में हमने पढ़ा था कि एरर्स कितने प्रकार की होती हैं और इस वाले टॉपिक में बताना चाहता हूँ कि एरर्स को रेक्टिफाई कैसे करते हैं। इसलिए मैंने आज का जो टॉपिक है वो डाला हुआ है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर। ठीक है, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर में हमने एरर को दो प्रकार की एरो में एरर्स में डिवाइड किया है। एक तो एरर वन साइडेड एरर और एक एरर अफेक्टिंग बोथ साइड। यहाँ पे पहले मैंने जब आपको बताया था तो काइंड्स ऑफ एरर बताया था। काइंड्स ऑफ एरर में आता था कि एरर कितने प्रकार की होती हैं, जो एरर ट्रायल बैलेंस को प्रभावित करती हैं वो, और जो ट्रायल बैलेंस को प्रभावित नहीं करती वो। ठीक है, आज जो मैं बता रहा हूँ, जो, जो मैंने यहाँ पे दो प्रकार बताए हैं वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से बताए हैं कि एरर को यदि अपन रेक्टिफाई करें तो एरर को रेक्टिफाई करते समय वो कितने प्रकार की होंगी। तो एरर को रेक्टिफाई, रेक्टिफिकेशन करने के लिए हम एरर को दो भागों में बांटते हैं, वन साइडेड एरर और two error affecting the both side of error. यहाँ साइड का मतलब यहाँ पे है डेबिट और क्रेडिट। जब अपन अकाउंट्स प्रिपेयर करते हैं और कोई भी जर्नल एंट्री अपन उसमें मेंशन करते हैं तो हम उसमें देखते हैं कि प्रत्येक ट्रांजैक्शन का जो अकाउंटिंग होती है, लेखा होता है, वो डेबिट और क्रेडिट में इक्वली होता है। जितना ट्रांजैक्शन डेबिट में इफेक्ट करता है उतना ही, उतने ही अमाउंट से वो क्रेडिट में भी इफेक्ट करता है। तो यहाँ पे अपन देखेंगे कि गलती केवल डेबिट में हुई है या क्रेडिट में हुई है, या गलती डेबिट या क्रेडिट दोनों पक्षों में हुई है। इस आधार पे हमने एरर्स को वन साइडेड एरर और टू साइडेड एरर में डिवाइड किया है। फिर इसके बाद आते हैं अपन process, process of rectification of error. Errors की जो रेक्टिफाई अपन करते हैं वो उन किस प्रोसेस के अंदर अपन को रेक्टिफाई करेंगे, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से हमने इसके तीन स्टेप डिसाइड किए हैं। ठीक है, इसके तीन स्टेप होते हैं। सबसे पहला होता है rectification of error before preparing trial balance. ठीक है, दूसरा होता है rectification of error after preparing trial balance but before preparing final account. तीसरा है rectification of error in next period after preparing the final account. इसका मतलब क्या हो गया, नेक्स्ट अकाउंटिंग ईयर में इकतीस मार्च को जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्लोज हो जाते हैं तो उसके बाद अगले वित्तीय वर्ष में जब अपने एरर को रेक्टिफाई करते हैं। इसको डिफाइन करने के लिए मैं आपको छोटा सा आपके सामने एक प्रेजेंट करता हूं। सबसे पहले हम बनाते हैं बेसिकली जर्नल, यहां जर्नल एंट्री करते हैं। जर्नल के बाद अपन बनाते हैं लेजर, लेजर के बाद बनाते हैं अपन ट्रायल बैलेंस, और इसके बाद बनाते हैं अपन फाइनल अकाउंट।
ठीक है, मैंने इससे पहले वाले लेक्चर में ये चीज आपको समझाने की कोशिश की थी, लेकिन ये बिल्कुल एंड वाला पार्ट था। ठीक है, अब हम इसको प्रॉपरली समझेंगे। ठीक है, सबसे पहला जो हमारा स्टेप था Ractification of error, ractification of error before preparing trial balance. तो ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले यदि एरर रेक्टिफाई करनी है तो उस स्थिति में अपन उसको रेक्टिफाई कैसे करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हमको ये देखना होगा कि एरर वन साइडेड एरर है या बोथ साइडेड एरर है। वन साइडेड एरर और बोथ साइडेड एरर। तो सबसे पहले अपन देखेंगे कि जो भी एरर हमने डिटेक्ट किया है या जो भी एरर हमने फाइंड आउट की है वो वन साइडेड एरर है या बोथ साइडेड एरर है। हमने यहाँ पे देखा कि एरर हमारी वन साइडेड एरर है, तो वन साइडेड एरर को हम कैसे पहचानेंगे। सबसे पहले मैंने एक एग्जांपल लिया, good sold to Vivek Kothari on credit for rupees fifty thousand has been posted to his personal account as rupees five thousand. Accounts में सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज होती है कि हम ये जानें कि क्वेश्चन क्या है या प्रॉब्लम क्या है। तो देखो इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें आप। Goods sold to Vivek Kothari on credit, इसका मतलब क्या है, विवेक कोठारी को हमने उधार माल बेचा फॉर रुपीज फिफ्टी थाउजेंड, तो इसका मतलब हमने विवेक कोठारी को पचास हजार रुपए का माल बेचा। ठीक है, विवेक कोठारी को हमने पचास हजार रुपए का माल बेच दिया। हैज बीन पोस्टेड, हमने उसके पर्सनल अकाउंट में पोस्टेड कितना किया, पांच हजार रुपए पे पोस्ट किया हमने। तो उसके पर्सनल अकाउंट में कितने रुपए से पोस्ट होना चाहिए था ट्रांजैक्शन, उसके पर्सनल अकाउंट में ट्रांजैक्शन पचास हजार रुपए से पोस्ट होना चाहिए था, जबकि हमने कितने से पोस्ट किया, पांच हजार रुपए से। ठीक है, तो यहाँ पे गलती क्या हुई, एंट्री क्या होनी चाहिए थी, Vivek Kothari account debit to sales. तो यहाँ पे गलती क्या हुई है कि विवेक कोठारी के अकाउंट में पचास हजार रुपए डेबिट होने चाहिए थे और सेल्स में पचास हजार रुपए क्रेडिट होने चाहिए थे। तो सेल्स में तो प्रॉपरली पचास हजार रुपए क्रेडिट हुए हैं, लेकिन मिस्टर विवेक कोठारी के अकाउंट में केवल पांच हजार रुपए ही क्रेडिट हुए हैं। तो ऐसी स्थिति में विवेक कोठारी का अकाउंट तो पांच हजार रुपए से डेबिट बोलेगा और सेल्स पैंतालीस हजार, पच-, पचास हजार रुपए से क्रेडिट बोलेगी। तो पैंतालीस हजार रुपए विवेक कोठारी के अकाउंट में कम लिखे गए। तो पैंतालीस हजार रुपए जो विवेक कोठारी के अकाउंट में कम लिखे गए हैं, अब इस गलती को हम कैसे सुधारेंगे। तो इस गलती को सुधारने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि ये डिसाइड करेंगे कि एरर किस स्टेप पे है। तो हमको पता चला कि जो एरर है ये ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले हमको पता चल गया, हमने डिटेक्ट कर लिया कि ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले ये एरर है। वहां पे हमने डिसाइड किया ये वन साइडेड एरर है, तो वहां पे इसका मतलब हमको अकाउंट ओपन है, हमारे पास इसका लेजर ओपन है, तो हम इसके लेजर में जाके रेक्टिफाई करेंगे और इस विवेक कोठारी का लेजर रीओपन किया जाएगा और विवेक कोठारी के लेजर में अपन लिखेंगे कि To sales posted now rectified rupees forty five rupees posted five thousand in place of rupees fifty thousand. तो इसको अपन रेक्टिफाई करके उसमें पैंतालीस हजार रुपए की एंट्री और कर देंगे। मैं अभी इसका सॉल्यूशन भी आपके सामने करके दिखाऊंगा, ठीक है। देन अपन एग्जांपल लेते हैं, total of the purchase book undercasted by rupees ten thousand and overcasted by rupees fifty thousand, ठीक है। इसके अंदर अपने वो क्या बोल रहा है, सबसे पहले कि परचेज बुक बनाई, परचेज बुक बना के हमने परचेज का टोटल लगाया दस हजार रुपए से हमने कम जोड़ा उसको। अब परचेज बुक के टोटल को हमने दस हजार रुपए से कम जोड़ा है तो परचेज बुक का बैलेंस क्या होता है, डेबिट बैलेंस होता है। तो इसका मतलब परचेज बुक का टोटल हमने दस हजार रुपए से कम लगाया तो परचेज का जो अकाउंट है उसमें भी दस हजार रुपये डेबिट में कम गए होंगे, तो हम परचेज का अकाउंट ओपन करेंगे और दस हजार रुपये और वहां पे अपन डेबिट करेंगे, ठीक है। इसमें अगली जो प्रॉब्लम मैंने दी, ओवरकास्टेड बाय रुपीज फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, पचास हजार रुपये हमने ज्यादा लिख दिए। अब मैंने यदि परचेज बुक का टोटल पचास हजार रुपये ज्यादा लिख दिया है तो इसका मतलब परचेज का अकाउंट पचास हजार रुपये से ज्यादा डेबिट हो गया। अब ऐसी स्थिति में हम उसको अपोजिट में लिखेंगे। यदि पचास हजार रुपये परचेज अकाउंट के क्रेडिट में लिख दिए, डेबिट में ज्यादा लिख दिए गए हैं, तो यदि मैं परचेज अकाउंट के डेबिट क्रेडिट साइड में पचास हजार रुपये ज्यादा लिख दूंगा तो वो क्या हो जाएगा, क्रॉस हो जाएगा। यदि डेबिट में पचास हजार रुपये ज्यादा लिखे हुए हैं और यदि मैं क्रेडिट में पचास हजार रुपये ज्यादा लिख दूंगा तो वो क्या हो जाएगा, आपस में क्या हो जाएगा, उसका बैलेंस क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा और ग-, जो एरर हुई है, एरर का इफेक्ट जो है वो अकाउंट्स के बैलेंस पे नहीं पड़ेगा। मैं इसका आपको बना के बताऊंगा। इसके बाद आती है आपकी error after preparing trial balance, जो कि आपकी ये बी प्रकार की एरर है जो आपके सेकंड स्टेप के अंदर आती है, ठीक है। और इसमें एरर आती है आपकी after preparing trial balance but before preparing final account, ठीक है। थर्ड प्रकार की आपकी आती है Rectification of error in next period after preparing the final account. तो ये हो जाएगी आपकी error after preparing final account, जो कि आपकी नेक्स्ट अकाउंटिंग ईयर में आपके सॉल्व की जाएगी, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपका 31 मार्च तक खाते बन चुके होते हैं। 31 मार्च के खाते बनने के बाद जो भी इफेक्ट होता है एरर का, वो सस्पेंस अकाउंट के रूप में या तो ट्रायल बैलेंस में चले जाएगा। यदि वो एरर का इफेक्ट आपका पी एंड एल अकाउंट में आ रहा है तो पी एंड एल अकाउंट से इफेक्ट होके वो आपके नेट प्रॉफिट में ट्रांसफर होकर कैपिटल अकाउंट के अंदर चला जाएगा। तो वहां पे हमको P and L adjustment account बना के और उसको सॉल्ट आउट करना होता है और उसकी रेक्टिफिकेशन जो एंट्री है वो नेक्स्ट अकाउंटिंग ईयर में अपन करते हैं, ठीक है। ओके, अब मैं इसके बाद आपको इसके एग्जाम्पल का जो सॉल्यूशन है वो मैं आपको बताऊंगा।